क्वेश्चन नंबर एक, मरने के बाद इंसान का दिमाग कितने समय तक जीवित रहता है? आपका सही answer है दस मिनट। क्वेश्चन नंबर दो, भारत के कौन से राष्ट्रपति अखबार बेचते थे? सही answer एपीजे अब्दुल कलाम अखबार बेचते थे। क्वेश्चन नंबर तीन, कौन सा जीव अपनी जीभ से सांस लेता है? तो इसमें आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन ए मेंढक, बी मछली, सी सांप, डी चींटी। तो इसका जो आपका सही answer हो जाएगा सी, यानी सांप जो होता है जीभ से सांस लेता है। क्वेश्चन नंबर चार, सबसे कम अंडा किस देश के लोग खाते हैं? सही answer मैक्सिको देश के लोग सबसे कम अंडा खाते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच, कौन सा जानवर 200 साल तक जीवित रहता है? सही answer कछुआ, यानी बी इसमें आपका जो है राइट answer हो जाएगा। कछुआ जो है 200 साल तक जीवित रहता है। दोस्तों ऐसे ही रोजाना इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्राप्त करने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर छह, किस देश में दो शादी करना अनिवार्य है? सही answer आइसलैंड में, यानी सी आपका जो है राइट हो जाएगा। आइसलैंड देश में दो शादी करना अनिवार्य है। क्वेश्चन नंबर सात, सबसे कम भूकंप किस देश में आता है? सही answer भारत में, यानी इसका जो है ए राइट answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ, आलू चिप्स में कौन सी गैस इस्तेमाल होती है? दोस्तों इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको इसमें से एक ऑप्शन चूज करना है। तो आपका ये जो है आलू के चिप्स में जो गैस होती है वो नाइट्रोजन होती है, यानी सी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों एक बार कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि आपको इन प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के answer पहले से आते हैं। और ऐसे ही रोजाना इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन प्राप्त करने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर नौ, किस देश में एक भी खेल नहीं है, खेत नहीं है? तो इसका सही answer हो जाएगा सिंगापुर में, जिसमें एक भी खेत नहीं है। क्वेश्चन नंबर दस, भारत का सबसे पुराना खेल कौन सा है? तो इसका दोस्तों सही answer हो जाएगा कबड्डी, यानी ए आपका सही answer है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, दुनिया में काले हंस किस देश में पाए जाते हैं?
आपका इसमें सही राइट answer हो जाएगा डी, यानी ऑस्ट्रेलिया देश में काले हंस पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, किस ग्रह पर हीरो की बारिश होती है? सो दोस्तों इसका क्वेश्चन नंबर 12 में आपका सही राइट answer हो जाएगा प्लूटो ग्रह में हीरो की बारिश होती है। क्वेश्चन नंबर 13, भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा पेट्रोल मिलता है? तो इसका सही राइट answer हो जाएगा गोवा में। गोवा में सबसे ज्यादा पेट्रोल मिलता है। क्वेश्चन नंबर 14, आग में घी डालना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? दोस्तों इसका जो सही राइट answer है आग में घी डालने का मुहावरे का अर्थ जो है और भड़काना, यानी आपका सही राइट answer हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 15, सांप के मुंह में कितने दांत होते हैं? इसमें आपका सही राइट answer हो जाएगा 200 दांत, यानी ए आपका सही है। दोस्तों एक बार हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको पहले से इन प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के answer आते हैं। सो दोस्तों ऐसे ही रोजाना इंटरेस्टिंग जीके के क्वेश्चन प्राप्त करने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। आज के लिए धन्यवाद।